हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल में। मैं पुष्पा आपके सामने और एक रेसिपी के साथ आ गई हूँ। आज का जो रेसिपी है, बड़े बच्चों को सबको पसंद आता है सर रेसिपी बनाया है, वो भी यम्मी यम्मी। और सर्दी का मौसम चल रहा है तो हम चाय के साथ गरम गरम कुछ ना कुछ स्नैक्स खाते हैं। तो आज मैं जो बनाया है स्नैक्स वेरी सिंपल तरीके से, पल्ली, आलू, प्याज और साबूदाना लिया है। यहाँ पे मैं आलू लिया है, उबला हुआ आलू नहीं होता है। हम जैसे कद्दू का खीर बनाने के लिए कद्दू कश कैसे करते हैं उस तरह से करना है, पानी में करना है, नहीं तो ये काला हो जाता है। आप सबको मालूम है, आलू छिलटा निकालते ही काला हो जाता है। इमीडिएटली वो पानी में डाले तो सेम ऐसे ही रह जाएगा। पानी में अच्छा सा धोना है, दो से तीन बार अच्छा धोना है। घिसने के बाद इसको अच्छा सा घिस लेते हैं इस तरह से। देखिए दो आलू भी फिनिश हो गया है। और इसको एक कपड़े में, कॉटन कपड़े में डालना है। तो पानी पूरा दो से तीन बार अच्छा धोने के बाद सब पानी पूरा निकालना है। पानी पूरा निकाल दे के इस तरह से प्रेस करके पानी निकाल दीजिए। निकाल दे के ये कॉटन का क्लॉथ के ऊपर अच्छा सा सुखा देते हैं। ये अच्छा सा सूखे तो अच्छा क्रिस्पी क्रिस्पी फ्राई होएगा। इसीलिए हम कॉटन क्लॉथ में डाल के इसको ढक के लगा देंगे तो एक पाँच से दस मिनट के लिए तो अच्छा सा सूख जाएगा, कलर चेंज भी नहीं होएगा। देखिए अभी इसको मैं अच्छा सा रैप करके सुखा देती हूँ। हमेशा ध्यान रखिए कॉटन क्लॉथ है तो जल्दी से पानी खींच देगा। देखिए इस तरह से रैप करके इसको इसके ऊपर कौन सा भी एक वज़न लगा दीजिए, पानी जल्दी से खींच जाएगा। मैं उल्टा करके डाल दे रही हूँ, पानी जल्दी से सोख लेगा। यहाँ पे मैं प्याज को एकदम बारीक बारीक काटा, जैसे हम बिरयानी के लिए काटते हैं ना उस तरह से। देखिए एकदम बारीक बारीक काटा है। आप चाहिए तो प्याज ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया है। तेल भी अच्छा सा गर्म हो चुका है। पहले हम क्या करते हैं, हरी मिर्ची को फ्राई कर लेते हैं। हरी मिर्ची आपको जितना चाहिए उतना ले सकते हैं। तो मैं ऐसा छन्नी क्यों लगाया बोलते तो ये उछलता है, आप सबको मालूम है। तो उछल के फेस पे गिरे तो बहुत चलता भी है और बहुत दर्द भी होता है। इसलिए देखिए मिर्ची तो थोड़ा अच्छा सा फ्राई हो गया, थोड़ा क्रिस्पी हो तक फ्राई करना है, क्योंकि हम जब खाते रहते हैं ना तो कितना अच्छा रहता है कि tasty tasty रहता है। और ये फ्राई करने के बाद इस फ्राई करने के बाद इसके ऊपर जस्ट नमक और चाट मसाला डाल के साइड में लगा दीजिए। उसके बाद में सर्व करते वक्त रख डाल दीजिए, बहुत अच्छा टेस्टी रहता है। उसके बाद में अभी फली डाल देते हैं। फली तीन से चार चम्मच उतना पल्ली लिया है मैंने, यानी आधा कप उतना पल्ली लिया है। पल्ली को भी मीडियम फ्लेम में या लो फ्लेम में लगा के फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लो फ्लेम में लगाए हैं, लो फ्लेम में लगा के फ्राई कर रही हूँ ताकि पल्ली जले भी ना और अच्छा सा फ्राई होए, इसलिए मैं लो फ्लेम में लगा रही हूँ। मीडियम फ्लेम में भी लगा के फ्राई कर सकते हैं, फटाफट करना है तो। देखिए मैं इस तरह से फ्राई कर रही हूँ। देखिए एक एक मिनट भी नहीं हुआ, पल्ली अच्छा सा कलर भी चेंज हो चुका है। देखिए पल्ली भी अच्छा सा फ्राई हो गया है। अभी हम इसको कप में शिफ्ट कर देते हैं। पल्ली फ्राई हो गया, हम आलू को ढक के लगा दिया था। अभी आलू का पूरा निकाल देते हैं। ये अच्छा सा सूख गया अभी। देखिए एक पाँच से दस दस मिनट टाइम है तो दस मिनट तक लगाइए, अगर टाइम नहीं है तो अच्छा सा रैप करके लगा दीजिए तो जल्दी सूख जाएगा पानी। देखिए एकदम ड्राई ड्राई हो गया। देखिए इस तरह से, क्योंकि हम फ्राई करें तो एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी आता है, नहीं तो एकदम नरम नरम जैसा रह जाता है, इसीलिए थोड़ा सूखे तो अच्छा। देखिए दाल तेज ऊपर आ जा रहा, ऐसा रहना चाहिए, इसका मतलब ये अच्छा सा सूखा। अगर आप लोग आलू एक दिन पहले ही करके लगा दिए तो फ्रिज में लगा लीजिए तो फटाफट फ्राई कर। देखिए अच्छा से ये फ्राई हो रहा है। अभी इसको मैं फ्लेम को मीडियम फ्लेम में लगाया है क्योंकि ये क्रिस्पी चाहिए हमें, तो जल्दी से पक जाएगा, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी भी हो जाएगा। देखिए इस तरह से फ्राई करते हैं। देखिए आलू अच्छा सा फ्राई हो गया है, कलर भी ब्राउन कलर आ चुका है, एकदम मस्त फ्राई हो गया है। अभी इसको हम प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं। अभी हम प्याज डाल लेते हैं। देखिए प्याज हमेशा हमको मालूम है बिरयानी के लिए जैसे ब्राउन कलर फ्राई करते हैं उसी तरह से प्याज को भी फ्राई करना है। तो मैं यहाँ पे फ्लेम को मीडियम ही लगाया है, मीडियम लगा के फ्राई कर लेती हूँ। देखिए प्याज भी अच्छा सा ब्राउन हो गया है। अब इसी टाइम निकाल देती हूँ, वरना ये काला हो गया तो खाने में कड़वा रहेगा और दिखने में भी बिल्कुल अच्छा नहीं दिखेगा, इसलिए इसको भी मैं एक प्लेट में शिफ्ट कर देती हूँ। अभी बारी है साबूदाने की। साबूदाना थोड़ा थोड़ा डालते हुए बनाइए, एकदम फूला फूला वो ऑटोमेटिक ऊपर आ जाएगा। देखिए इस तरह से, और जस्ट ऐसा मिक्स करते रहिए, जो भी नीचे रह जाएगा वो भी अच्छा फूल के ऊपर आ जाएगा। देखिए इस तरह से जैसे हम पॉपकॉर्न बनाते हैं ना, उसी तरह से पॉपकॉर्न बनाए तो जैसा हम ढक्कन लगा दे के लगा देते हैं वो पक जाते हैं, मगर यहाँ पे तेल में डाल रहे हैं हम, तो जस्ट ऐसे इसको शेक करते रहना है तो ऑटोमेटिक उबलते हुए देखिए एकदम फूलते फूलते ऊपर आ चुके हैं। अभी हम ये प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं, ये जल्दी ही फूल जाएगा।
इसी तरह से हम पूरा साबूदाना को फ्राई कर लेते हैं। देखिए मैं दोबारा भी डाला है, डालते जस्ट डालते ऐसा फूलना शुरू हो जा रहा है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनता है ये। आप लोगों को डाउट आता होगा साबूदाना पका या नहीं पका, देखिए जस्ट ऐसा दबाते स्मैश हो जा रहा है, जैसे मकानी रहते हैं ना उस तरह से स्मैश हो जा रहा है। ये अच्छे तरह से पक चुका है, अच्छा सा फूल गया है। आप लोग तेल को थोड़ा गर्म रखिए, साबूदाना जब भी, भी ऐसा फूला फूला आना बोले तो गरम रखिए और मीडियम फ्लेम में रख के फ्राई करिए तो फटाफट बनता है। अगर तेल उतना गर्म नहीं है तो भी वो ऐसे कसकसा रह जाता है, यानी दांत में खाते वक्त दांत में लगते रहता है तो खाने का दिल नहीं होता है, ऐसा रह जाता है। इसलिए आप तेल गरम भी रहना है और मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है। देखिए मैं यहाँ पे साबूदाना भी डाल दिया है, उसके बाद मैं फली डाल रही हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं भुन के लगा सो आलू, देखिए आलू कितना क्रिस्पी हुआ, वैसे ही प्याज भी उतना ही क्रिस्पी हुआ। देखिए अभी आलू और प्याज को भी डाल देती हूँ। अब ये खाते वक्त इतना अच्छा टेस्ट रहेगा, क्रिस्पी क्रिस्पी चाय के साथ तो मज़े का रहेगा। बच्चों को दूध के साथ दीजिए, बड़े चाय के साथ या कॉफ़ी के साथ या ऐसी स्नैक्स खा सकते हैं, बहुत ही यम्मी स्नैक्स बनेगा ये। उसके बाद भुना हुआ करे पत्ता डाल रही हूँ मैं, ऐसे ही डाल दे रही हूँ। अगर बच्चों को देना है तो स्मैश करके डाल दीजिए, बच्चे निकाल नहीं सकते, ऐसे ही खा लेते हैं। उसके बाद में जस्ट एक बार अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं पहले इस तरह से, नहीं तो आप स्पून से भी कर सकते हैं। इसको सिर्फ एक बार अच्छा सा मिक्स करना है बस। अभी यहाँ पे मैं चाट मसाला डाल रही हूँ। आप लोग अपना मनपसंद चाट मसाला डाल सकते हैं या अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। नींबू नहीं डाल सकते हैं क्योंकि नींबू डाल तो पानी लगते ही चाहिए, पूरा एकदम कस्ता जैसा हो जाएगा, अच्छा टेस्ट भी नहीं आएगा, इसलिए नींबू नहीं डाल सकते हैं। तो हम आमचूर पाउडर या चाट मसाला डाल सकते हैं, एक आधी चम्मच उतना चाट मसाला। नींबू डाला तो सिकड़ जाएगा, इसीलिए बोल रही हूँ मैं। यहाँ पे मैं धनिया पाउडर, जीरा धनिया पाउडर मिक्स करके लिया है और मिर्ची पाउडर, नमक सब साथ में डाल दे रही हूँ। अगर आप लोगों को मिर्ची पाउडर पसंद नहीं है तो आप काली मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, मगर मिर्ची पाउडर डाले तो उसका कलर भी अच्छा आएगा और खाने में डबल मज़ा आएगा। तो एक बार आप मिर्ची पाउडर डाल के भी बनाइए। देखिए इस तरह से अच्छा सा शेक कर लेते हैं ताकि मसाले पूरे अच्छा सा मिक्स हो जाए। इस तरह से देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, दिखने में नहीं उतना ही अच्छा टेस्ट रहता है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिए, बच्चों को बड़ों को सभी को पसंद आता है ये स्नैक्स।
और इसमें कुछ भी फैट नहीं है, बहुत अच्छा हेल्दी वाला है। और हम घर में बना के खाए तो बहुत कुछ खा सकते हैं, कितना चाहे उतना खा सकते हैं। इसमें तेल भी ज़्यादा नहीं रहता है, क्योंकि आप सब लोगों को मालूम है तेल में फ्राई करें मगर उतना तेल नहीं खींचता है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है और उतना ही अच्छा टेस्ट बना है, टेस्ट कर चुके हूँ। और स्नैक्स के साथ मिर्ची फ्राई करें तो हरी मिर्ची कैसा रहता है आप सब लोगों को मालूम है। आप सब लोग बाहर टेस्ट कर चुके हैं, एक बार घर में बना के टेस्ट करके देखिए किस तरह से रहता है और कितना यम्मी यम्मी बनता है। सभी लोग आपका तारीफ़ करते रह जाएंगे, उतना अच्छा स्नैक्स बनता है। चाय क्या वक्त आप अपने लिए ही नहीं, फैमिली के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए बना सकते हैं। एंजॉय कीजिए। अगर मेरा रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना भूलिए मत। तब तक के लिए अलविदा।